भारत देश में एक निर्पक्ष ऐसे ही सरकार रहा है जो दलीतों को सुने और समझे उनकी भावनाओं से जो लोग खेल रहे हैं मैं पार्टी के माध्यम से बता देना चाहता हूँ कि उनकी बातें बर्दास नहीं की जाएगी जैसे की इन्होंने एक मुद्धा बीजेपी ने छेड़ दिया है राम मंदिर का इन्होंने ये रात बार बार अलाम रखा है वो राम मंदिर वो जब से चली हूँ आ लिया है जो आणवाजिजिन ना रात यात्रा चलाए थी उन्होंने कहा था हम राम मंदिर बनाएंगे उन्हें नहों पर जो भी बज्जिती वो दुरुआ दी और वो राम मंदिर राज तक रही बना है दो दिर बार इनकी सरकार है याहिने रहे हैं। इन्हों आसक्या धारता है। कि कर चब-चब चुनाव् होता है जब-जब ही यह नाम-मंदीर का इस अमपशनें हैं। हमारा मान्ना है। वहाँ पर ना तो मंदीर बने ना मंचित बने वहाँ कोई एक हॉस्पिटल खोल देर। वो होस्पिटल, हिंडू, मुस्लीब, सीख, इसाई, जितने भी हमारे देश के अंदर भाई रह रहे हैं, सबके लिए वो क्याम आए वहाँ पर, क्योंकि मंदिर बनने से कोई एक धर्ब का बना होगा, और वहाँ पर होस्पिटल बनने से, जितने भी हमारे साथी है, हमारे लोज़वार, गुज़वार, हमारी महिला है, उनका उसका सबका लाभास मिलेगा उन्हें, यह जो पार्टी है, बीजेपी, उसका अपना खुद का स्थित्व नहीं है, वह RSS के काम पर काम करती है, और जलीतों को बार बार सोसल कर रही है, तो हम मतादने चाहते हैं, परभाद पार्टी के बादब से हैं, और यूद सोब्राज पाउंडर के बादब से, कि जलीतों पे हो रहे हैं तेचार को, बिल्कुल भी बखसा नहीं ज जो हो रहा है, आई जिन हमारे घर जलाए जारे है, आई दे हमारे मैंट मेंटी को सोचल हो रहा है, तो हम भारत परबाद पार्टी के मादब से, और यूद के मादब से, हम उन्हें मूद जवाब देने का, हम वादय रख करते हैं आप से, बाबा सामने हमें भूल मत्त शिक खेख जाय थे कि संगेटी तरहों संगर्स करा एक तामर हो हमारे हम सब गो एक जुट होकर कर है ने ताकियों भीजेबी सरकार आई और उन्होंने कहा कि हम रोजगार विक अपक्राइगा अपनों को के लिए ना तो नहीं रोजगार किसको विक अपक्राइगे यह ना ही अन्होने रोजगार बंतर दिया है मैरे दूसरी बास आपने सुनाओ ऑगा पिवी के में से चैनलों के माथन से बता रहे हैं पीज़बी आदेती नात्सी जो हमारे मुख्या मंत्रिय यूपी के उन्होंने एक बात कही कि हनुमाजी जो थे वो दलिक थे यह सचा ही है इस बात के अंदर मैं आपको बता देना चाहता हूँ क्योंकि जो हनुमाजी जो थे वो जंगलों में रहते थे और जंगलों के अंदर हमारे आदिवासी भाई रहते थे तो वहाँ पर जो लोग रहते थे वो आदिवासी थे और मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो हनुमान जी जी हो थे वो बालविक समाज से संब्द रखते थे क्योंकि बालविक एक समाज एक ऐसा समाज है वो सबकी रक्षा करता है सबकी सेवा करता है और सभी के हितों के बात सुथता है तो इसमें हमारे पूर्वज मैं तो यही मानता हूँ कि भी हन्मान जीछी होथे हमारे खुचभ से अमारे रक्षक खे और जहां-जहांपर हमारे लोग लेटे हुए वह अपने मिरे हन्मान जीछी पूजा करें पार्मी साथ में और मेरे एक आवर लाउद मे यस यहां पर भी मेरे साती मेरी आवाज को सुन रहे हो देश के कौने कौने तक BJP का बोट ना दे क्योंकि BJP जो है यह सरवाजार के पार्टी है और इसे जो है यह दलीतों के सोशल करती है तो इस बात को गोर करें जो साथ के मेरे BJP के अंतर गोर्ट में बैठे हमी है उने जो है BJP से दोष हो जाना चाहिए तो कि यह पार्टी दलीतों के पार्टी है मनुवादियों के काले पर काम करती है पार्टी है कहने के लिए और इस बहुत सारी बाते है और इस वक्ता है मेरा भाई